नमस्कार दोस्तों, मैं ASHU आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel digital study point में। सो दोस्तों, आज की हम इस वीडियो में gk के अर्थात जनरल नॉलेज के 20 प्रश्न को डिस्कस करेंगे। यदि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों यह क्वेश्चन भी जिस भी एग्जाम में gk के प्रश्न पूछे जाएंगे उसमें आएंगे, क्योंकि यह बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, बंगाल में राजस्व की स्थापना मतलब स्थायी बंदोबस्त किसने लागू की थी? बंगाल में राज राजस्व का स्थायी बंदोबस्त किसने चालू की थी? तो इन्होंने की थी। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल में स्थायी बंदोबस्त की स्थापना की थी। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं हम दोस्तों। इसकी डिटेल उन्नीस सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा स्थायी बंदोबस्त, बंगाल का भी स्थायी बंदोबस्त शुरू किया गया था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल मकान मालिकों अर्थात जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसने और बंगाल के मकान मालिकों के बीच यह समझौता हुआ था ताकि भूमि राजस्व को वसूला जा सके। लॉर्ड कॉर्नवालिस भारत के गवर्नर जनरल के रूप में आए थे, अर्थात यह कौन थे? हमारे गवर्नर जनरल थे। चलिए सेकंड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, कूका विद्रोह कहाँ हुआ था? दोस्तों कूका विद्रोह हुआ था कहाँ? पंजाब में। यह पंजाब से रिलेटेड है। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं। शुरुआती रूप से धार्मिक आंदोलन के रूप में शुरू किया गया। शुरुआत में यह किसमें? धार्मिक आंदोलन से शुरुआत किया गया ताकि सिख धर्म को अपरिवर्तनीय सुविधाओं को शुद्ध किया जा सके, अर्थात सिख धर्म से रिलेटेड है और सिख धर्म की अपर-, अपरिवर्तनशील सुविधाओं को शुद्ध किया जा सके। पश्चिमी पंजाब अर्थात जैसे पंजाब है जो हमारा, उसमें पश्चिम पूरब इस साइड, तो यह पश्चिम इस साइड, यहाँ पर पाकिस्तान से बॉर्डर भी लगती है। तो यहाँ के प-, जो सिक्के हैं, मैं 1940 में स्थापित कूका आंदोलन ब्रिटिश के खिलाफ राजनीतिक संघर्ष में बदल गया। फिर यह ब्रिटिशों के खिलाफ हो गया था, जो राजनीतिक संघर्ष में इसमें भाग लेकर और भी लोगों ने राजनीतिक बना दिया गया था। तो यह राजनीतिक विद्रोह किसके विरुद्ध हुआ था यदि पूछा जाए कूका विद्रोह, तो ब्रिटिश स-, सरकार के विरुद्ध। कूका आंदोलन के संस्थापक भगत जवाहर मल थे। दोस्तों यह याद करना अपन को कि भगत जवाहर जो थे वह कूका आंदोलन के संस्थापक थे। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, राजा राममोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई? दोस्तों राजा राममोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में हुई। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका सही आंसर होगा। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं।
राजा राम मोहन राय ने जो जिनका जन्म कब हुआ था? 1972 और मृत्यु इनकी 1833 में हुई थी। 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना संस्थापक थे, अर्थात 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, जिन्होंने एक प्रभावशाली सामाजिक धर्म सुधार आंदोलन ब्रह्म समाज का को जन्म दिया। उनका प्रभाव राजनीतिक, लोक प्रशासन और शिक्षा के साथ साथ धर्म धर्म के क्षेत्र को स्पष्ट था। धर्म के क्षेत्र में भी इन्हों का जो यह ब्रह्म समाज था वह स्पष्ट रूप से इनके विचार दिखाई देता था तथा इसका प्रभाव दिखाई देता था। 20 अगस्त 1828 को राजा राम मोहन राय और देवेंद्र टैगोर ने कलकत्ता में उस समय के मौजूद ब्राह्मण समाज के सुधार के रूप में शुरू किया था। तो दोस्तों चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा, कौन सा अनुच्छेद विशेष स्थितियों में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के बारे में बताता है? दोस्तों अर्थात कि कौन सा ऐसा अनुच्छेद है जो लोकसभा लोकसभा और राज्यसभा दोनों को संयुक्त रूप से बुलाया जा सकता है और यह किसके द्वारा बुलाए जाते हैं? तो यह राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर है ए सॉरी बी, अर्थात अनुच्छेद नंबर 108। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं दोस्तों। प्रोविजन ऑफ कॉन्स्टिट्यूट अर्थात कॉन्स्टिट्यूशन में 108वें संविधान के अनुच्छेद में लिखा गया है कि हम हमारे राष्ट्रपति हैं जो पार्लियामेंट को अर्थात बुला सकते हैं, समन अर्थात बुलाना होता है दोनों सेशन को एक साथ बैठने के लिए। और दोस्तों यह किन किन क्षेत्र में बुलाए जा सकते हैं? तो ये इस प्रकार के तीन बिल हैं। कौन कौन से? डॉरी प्रोहिबिशन अर्थात जो दहेज होता है उसके खिलाफ उन एक्ट जो 1960 में पारित हुआ था, बैंकिंग सर्विस कमीशन 1977 और पोटा 2002, इन तीन बिल के अनुसार इन तीन बिल में हमारे राष्ट्रपति ने बुलाया है जॉइंट सेशन के लिए। अभी तक सिर्फ तीन बार बुलाया गया है। देखिए ये लिखा है, इसके अपन को सन याद करने की डॉरी प्रोहिबिशन बिल एक्ट कब आया था? 1961 में। बैंकिंग सर्विस कमीशन कब आया था? 1978 में। और प्रोहिबिशन ऑफ टेररिज्म बिल 2002 में। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य की सेवानिवृत्ति की आयु कितनी होती है? पब्लिक सर्विस कमीशन की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ वर्ष होती है दोस्तों। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं। इसकी डिटेल में संविधान के चौदहवें भाग में, अर्थात इसका यदि पूछा जाए कि public commission, public service commission कब किस अनुच्छेद में दिया गया है, तो अनुच्छेद कौन सा होगा? 315 से 323 तक दिया गया है। और भाग पूछा जाए तो 14 भाग दिया गया है, अर्थात चौदहवें भाग में पब्लिक सर्विस कमीशन को समझाया गया है, अर्थात पब्लिक पब्लिक सर्विस कमीशन है वहां पर चौदहवें भाग में। इसके इस आयोग के आधे सदस्यों को कम से कम 10 वर्ष भारत या राज्य सरकार के अधीन कार्य करने का अनुभव होना चाहिए। इसमें कम से कम 10 वर्ष का अनुभव होना चाहिए आधे सदस्यों को। इसके सदस्य 6 से बासठ साल की आयु तक कार्य पर रहते हैं, अर्थात यदि वो छः साल के हो जाएं या फिर बासठ साल के हो जाएं। जैसे यदि कोई फिफ्टी एट अर्थात अंठावन साल में नियुक्त होता है तो वह इसका कार्यकाल कितना रहेगा? मात्र चार, क्योंकि फिर वह बासठ का हो जाएगा तो उसको इस्तीफा देना पड़ेगा। ये पहले अपना त्याग पत्र राज्यपाल को दे सकते हैं। राज्यपाल एक कार्यवाही सदस्य की नियुक्ति करता है, उसका कार्य कार्य की अनुपस्थिति उसके पद को संभालता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छठवां है हमारा, मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? दोस्तों मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित हमारे लाल बहादुर शास्त्री हैं, जिन्हें पहली बार भारत रत्न मरणोपरांत दिया गया था। क्वेश्चन नंबर अगले से बढ़ने के पहले इसकी डिटेल है जो डिस्कस करते हैं हम। मूल रूप में मरणोपरांत पुरस्कार प्रदान नहीं किए जाते हैं। मूल रूप से मतलब मरणोपरांत के बाद पुरस्कार प्रदान नहीं किए जाते हैं, लेकिन जनवरी 1955 में उन्हें अनुमति देने के लिए संशोधन किया गया था। उनको मतलब पहले नहीं दिए जाते थे अनुमान पर, फिर उसके बाद जब लाल बहादुर शास्त्री को देना था तो उसमें कुछ संशोधन किए गए। पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री मरणोपरांत सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति बने थे। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठवां है हमारा, उत्तरी व दक्षिणी कोरिया के मध्य कौन सी रेखा है? दोस्तों यह साउथ चाइना सी के साइड है, यह उत्तरी और यह साउथ द कोरिया, तो इनके बीच में कौन सी डिग्री मतलब पैरेलल लाइन है? तो दोस्तों यह है थर्टी एट पैरेलल लाइन। जिस प्रकार कनाडा और यूएसए में फोर्टी नाइन पैरेलल लाइन है, इसी प्रकार उत्तरी और दक्षिणी कोरिया के मध्य अड़तीस पैरेलल लाइन है, थर्टी एट। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं। और उत्तर कोरिया अर्थात नॉर्थ कोरिया की राजधानी प्योंगयांग है और साउथ कोरिया की सियोल है। इसकी डिटेल अड़तीसवें समांतर उत्तरी अक्षांश का एक चक्र है जो पृथ्वी के भूमध्य रेखा के 38 डिग्री में उत्तर में है, अर्थात यह अड़तीस डिग्री उत्तर में पड़ता है, इसलिए यहाँ से थर्टी एट पैरेलल लाइन गुजरती है। यह यूरोप, भूमध्य सागर, एशिया प्रशांत महासागर, उत्तरी अमेरिका और अटलांटिक महासागर को पार करता है। थर्टी एट वे अर्थात अड़तीसवें समांतर उत्तर ने कोरिया युद्ध से पहले उत्तर और दक्षिण कोरिया के बीच यह सीमा का गठन किया था, अर्थात जो इनका युद्ध हुआ था तब इसमें यह सीमा का गठन किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौवां है हमारा, कौन सा देश नहरों का देश कहलाता है? दोस्तों आप इस पर विश्वास नहीं करेंगे पर इसका आंसर पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान नहरों का देश कहलाता है। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं। पाकिस्तान में दुनिया की सबसे बड़ी नहर आधारित सिंचाई प्रणाली है। झेलम, चनाब, रावी, ब्यास, सतलज ये पांचों प्रमुख सहायक नदियां अपना जल सम्मिलित रूप से पाकिस्तान के मिठानकोट में सिंधु नदी के बाएं तट पर अपना जल गिराती हैं। अर्थात यह यहाँ पर हमारा प्यारा भारत है, फिर यहाँ से यह पाकिस्तान लगा हुआ है, तो यहाँ से सारी नदियाँ जाती हैं और यह सिंधु इस प्रकार से बढ़ी जाती है, तो ये यहाँ पर सिंधु में मिल जाती हैं, तो इसलिए यहाँ पर इसका जो सिंचाई प्रणाली है यह बहुत अच्छी बन जाती है।
चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है हमारा, किस वर्ष में house of the people Lok Sabha का नाम दिया गया था? दोस्तों यह उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। पहले लोकसभा नाम नहीं था, मतलब पहले हाउस ऑफ द पीपल नाम हुआ करता था, फिर उसका नाम लोकसभा कर दिया गया। यदि हम लोकसभा की बात करें तो इसमें पाँच सौ बावन इसकी कुल सीटें होती हैं, जिसको तीन भागों में बांटा जाता है। 530 हमारे राज्यों से आते हैं, 20 केंद्र शासित प्रदेशों से और दो राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं जो एंग्लो इंडियंस कहलाते हैं। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं। और दोस्तों लोकसभा हमारा निचला सदन होता है और राज्यसभा उच्च सदन। और राज्यसभा का जो अनुच्छेद है वह 80 अनुच्छेद में दिया गया है हमारे, और लोकसभा को इक्यासीवें अनुच्छेद में। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं, लोकसभा का गठन 13 मई उन्नीस सौ बावन को किया गया था। इसके सदस्य का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। इसके सदस्य का चुनाव जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है। इसे निम्न सदन भी कहते हैं। उन्नीस सौ चौवन में हाउस ऑफ द पीपल को लोकसभा के नाम से जाना जाने लगा। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरहवा है हमारा, भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर हुआ? दोस्तों भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना नदी परियोजना का जो निर्माण है वह दामोदर नदी पर हुआ। और दामोदर नदी कहाँ पर है दोस्तों? वेस्ट बंगाल में, मतलब पश्चिम पश्चिम बंगाल और बिहार के तट पर है। देखिए इसकी डिटेल देखते हैं। दामोदर घाटी परियोजना पश्चिम बंगाल और बिहार, इस बहुउद्देशीय योजना का मुख्य उद्देश्य दामोदर के बहने को नियंत्रित करना है, अर्थात दामोदर नदी के बहने के जो बहाव है उसको नियंत्रित करना है, जो इसकी अनियमितताओं और विनाश के लिए कुख्यात है, अर्थात प्रख्यात टाइप से है। यह यूएसए में टेनेसी वैली अथॉरिटी टीवीए के तर्ज पर डिजाइन किया गया था। यूएसए दामोदर घाटी नदी निगम भारत का बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। निगम 7 जुलाई 1948 को स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के रूप में अस्तित्व में आया था। अर्थात यह जो बहुउद्देशीय परियोजना जो इसने बना है, मतलब जो यह यूएसए दामोदर घाटी निगम कॉरपोरेशन है, यह 7 जुलाई 1948 को स्वतंत्र रूप से भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के रूप में अस्तित्व में आया था। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा है हमारा, अंगोर वाट मंदिर कहाँ स्थित है? दोस्तों अंगोर वाट मंदिर है जो कंबोडिया में स्थित है। चलिए इसकी डिटेल देखते हैं। यह हिंदू मंदिर है। यदि पूछा जाए कि अंगोर घाट मंदिर मतलब किस भगवान से रिलेटेड है, तो यह हिंदू मंदिर है। यह मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। यह राजा सूर्यवर्धन द्वितीय द्वारा शुरू किया गया था इसका काम, और जयवर्म जयवर्मान सेवेंथ द्वारा पूरा किया गया। दुनिया में सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक मंदिर का क्षेत्र एक सौ बासठ दशमलव छह हेक्टेयर है। यूनेस्को ने इसे उन्नीस सौ बानवे में विश्व विरासत में शामिल कर लिया था। क्वेश्चन नंबर सोलहवां है हमारा, निम्न में से कौन सा भारतीय राज्य मोनोजाइट मिट्टी के लिए प्रसिद्ध है? दोस्तों इसमें केरल प्रसिद्ध है, अर्थात केरल मोनोजाइट मिट्टी के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अगला क्वेश्चन, इसकी डिटेल देखते हैं। करुनगपल्ली केरल का तटीय बेल्ट पाली केरल के तटीय बेल्ट मोनोजाइट रेत युक्त थोरियम के उच्च पृष्ठभूमि विकिरण के लिए जाना जाता है। मैं मोनाजाइट रेत में सो, सोरियम और जैसे तत्वों के फॉस्फेट खनिज होते हैं जो केरल रेत में छोटे भूरे रंग के क्रिस्टल के रूप में होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, किरकुक जो विश्व में सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र है कहाँ स्थित है? दोस्तों यह इराक में स्थित है। इराक की राजधानी बगदाद, रूस की मॉस्को, ईरान की तेहरान, यूएसए की वॉशिंगटन डीसी। दोस्तों इसकी डिटेल देखते हैं। कुर्क फील्ड इराक में एक तेल क्षेत्र है। यह 1927 में बाबा गुरकूर में तुर्की पेट्रोलियम कंपनी द्वारा खोजा गया था। यह तब से उन्नीस में 10 अरब बैरल 1.6 अरब घन मीटर साबित तेल भंडार के साथ उत्तरी इराक तेल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। कुर्की अभी भी उत्पादन करता है दोस्तों, और यह प्रतिदिन एक मिलियन बैरल तक का तेल निर्यात का लगभग इतना निकलता है, अर्थात वह इराक इसलिए तेल निर्यातक देश है। क्वेश्चन नंबर 19 है हमारा, औरंगजेब की मृत्यु कहाँ हुई थी? दोस्तों औरंगजेब की मृत्यु अहमदनगर में हुई थी। औरंगजेब को जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता है और औरंगजेब और अकबर दोनों ने उनचास उनचास साल का जो अपना शासन किया है, उन्होंने उनचास उनचास साल दोनों ने सेम किया है। तो इसकी डिटेल देखते हैं। 20 फरवरी 1707 को नवासी वर्ष की आयु में अहमदनगर में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी। मुगल सम्राट औरंगजेब को जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीसवा है हमारा, भारत में प्रथम लोकसभा का गठन कब हुआ था? दोस्तों भारत में सबसे पहले लोकसभा का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन। पहले इसे किस नाम से जाना जाता है, हमने अभी अपने पिछले क्वेश्चन में बताया है। ये रही इसकी detail. Lok Sabha was found in 1952, अर्थात लोकसभा की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। 400 जब यह बना था तो इसमें कितने निर्वाचित क्षेत्र शामिल किए गए थे? चार सौ नवासी निर्वाचित क्षेत्र शामिल किए गए थे, अर्थात constituency held. The National Congress इसने किसने? कांग्रेस ने, राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने तीन सौ चौंसठ सीटों के साथ पहली लोकसभा चुनाव में बाद सत्ता में आई। अर्थात कितनी सीटें इसमें कांग्रेस ने जीती थी? तीन सौ चौंसठ सीटें। इसके साथ पार्टी ने कुल पड़े वोटों का प्रतिशत प्रतिशत मतलब पैंतालीस प्रतिशत प्राप्त किया था। और अप्रैल उन्नीस सौ बावन को गठित हुई लोकसभा ने 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक का अपना कार्यकाल पूरा किया था। अर्थात इनने कितने कब तक इनका कार्यकाल रहा था? संतावन तक, उन्नीस सौ सत्तावन तक, उन्नीस सौ बावन से। चलिए सो दोस्तों ये थे हमारे 20 क्वेश्चन। यदि आपको क्वेश्चन पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.